हेलो एवरीवन, जो सीए इंटरमीडिएट का अपना एग्जाम देने वाले हैं जनवरी 25 टर्म के अंदर में, I am sure है तुम लोगों का प्रिपरेशन फैंटास्टिक चल रहा होगा। अब देखो जो हमारा सीए इंटरमीडिएट जनवरी 25 है उसका जो आखिरी एग्जाम आता है वो आता है एफएमएसएम। और भाई एफएमएसएम तो का चीज ऐसा है, जो 50 मार्क्स एफएम है वो तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट पूरा पूरी प्रैक्टिकल है, जो रिमेनिंग एसएम 50 मार्क्स है वो होता है थ्योरी। और देखो ये हमारा टेंडेंसी रहता है कि हम लोग जब प्रिपेयर भी कर रहे होते हैं तो जो 50 नंबर का एफएम है वो तो बड़ा रिलीजियसली एकदम डिलीजेंटली करते हैं, और जो रिमेनिंग 50 मार्क एसएम है वो कभी-कभी मेरे को लगता है वो थोड़ा निग्लेक्ट हो जाता है। अब जो निग्लेक्ट हो जाता है उसका परिणाम क्या होता है, जो मई 24 में एग्जाम दिए उन लोग से पूछ रहा वो लोग बेटर बता पाएंगे। भाई जो भी एसएम है तो 50 नंबर यानी आधा प्रोपोर्शन उसका है, तो जो रिमेनिंग 50 मार्क्स है इसको कैसे और अच्छा किया जाए उसके लिए हम लोग एक नया बैच लेकर आ रहे हैं। तो देखो दो तरह के लोग हैं, एक जिन्होंने ऑलरेडी ट्यूशन लिया है एसएम का और सारा क्लासेस कवर किया है तो तुम लोगों को पूरा समझ में आ गया होगा, सब कुछ याद हो गया होगा, एकदम फैंटास्टिक। या जो सेकंड सेट ऑफ स्टूडेंट वो रहेगा जो सेल्फ स्टडी कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सेल्फ स्टडी कर रहा है तो वो हम श्योर है तुम लोग को ऑलरेडी पढ़ना हो चुका होगा, आ, याद करना भी हो गया होगा। अब देखो पढ़ना याद करना अलग चीज होता है, पर जब एग्जाम में लिखने का बारी आता है और वो भी ऐसा सब्जेक्ट एसएम, उसके अंदर में लिखने में शायद थोड़ा चाप हो सकता है।
करेक्ट।
तब ये जो तुम लोग का ऑलरेडी प्रिपरेशन हो गया है इसको और कैसे फाइन ट्यून किया जाए, तो एग्जाम के अंदर में फटाफट लिखा जाए, जो 50 नंबर हम लोग आराम से कवर कर पाए एक से सवा एक घंटा के अंदर में, विद अ टारगेट कि उस 50 नंबर में हम लोग 35 प्लस लेकर आए। उसके लिए हम लोग लॉन्च कर रहे हैं एक एसएम का प्रैक्टिस बैच एक्सक्लूसिवली वो स्टूडेंट के लिए जो जनवरी 25 में अपना एग्जाम देने वाले हैं। तो इसका की फीचर्स क्या रहेगा, उसमें हम लोग क्या कवर करेंगे, कितने दिन में करेंगे, कब शुरू होगा, कब खत्म होगा, उसका फीस क्या रहेगा और वो किसको लेना चाहिए, किसको मिलेगा, ये पूरा डिटेल में डिस्कस करने वाले इस पर्टिकुलर वीडियो में। तो मयंक सर आप बताइए एसएम प्रैक्टिस बैच का की फीचर्स क्या है?
तो एसएम प्रैक्टिस बैच अपने प्रिपरेशन को फाइन ट्यून करने के लिए डिजाइन किया गया है, जिसमें हम एसएम पढ़ेंगे नहीं, कुछ समझेंगे नहीं, जो अपना पहले पढ़ा हुआ है या आपने सेल्फ स्टडी करा होगा, उस उसमें आपने एक रीड मारा होगा, समझते हुए चला होगा, या आपने क्लासेस ले रखी हैं तो आपने ऑलरेडी पढ़ के रखा है। बट पढ़ लेने से काम नहीं होगा, क्योंकि अपने इसमें आता है केस स्टडी क्वेश्चंस। अगर एमसीक्यू में देखें तो 10 मार्क का केस स्टडी MCQs भी होगा, और प्लस अगर रिटन डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस में आप जाओ तो 15 नंबर का वहां पे भी case based questions, scenario based questions, जिसमें आपको पूरा एनालिटिकल अप्रोच यूज करना पड़ेगा, वहां 15 नंबर का रिटन वो भी होगा और वो भी कंपलसरी। तो ये 25 नंबर जो अपना केस बेस्ड क्वेश्चंस है, सिनेरियोज के अराउंड इवॉल्व करता है, जिसमें आपको डायरेक्टली वो नहीं पूछने वाला कि एक्सप्लेन बीसीजी या एक्सप्लेन व्हाटएवर, तो उसमें अपने को खुद अंडरस्टैंडिंग के हिसाब से पहले फिगर आउट करना है कि भाई पूछा क्या और उसके बाद उसको बहुत अच्छे से ब्यूटीफुली सजा के लिखना है so that we get good marks. तो उस चीज के लिए ये बैच डिजाइंड है। अब इसमें अपने करेंगे क्या, तो सबसे पहले जो अपने बहुत डिटेल्ड टेन क्लासेस का ये पूरा होगा, एग्जाम टाइम को देखते हुए बहुत शॉर्ट है और बहुत क्रिस्प है और बहुत एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट इसमें अपने डिस्कस करेंगे। पांच क्लासेस में अपने पांच चैप्टर्स को बहुत ब्यूटीफुली रिवाइज करेंगे विथ आर बुक, जैसे हमने क्लास में डिस्कस किया है बिल्कुल वैसे ही। अब अगर आपके पास वो बुक नहीं है, आपने मटेरियल से पढ़ा है या कैसे और तरीके से पढ़ा है, तो आप ये मॉड्यूल आपको मिल जाएगा, वो आपके घर कुरियर हो जाएगा, वो आपको पहुंच जाएगा। तो हम इसी मॉड्यूल से, जो हम लोग का मॉड्यूल डिजाइंड है based on the institute material of course, एकदम हेडिंग्स और सब कुछ बिल्कुल वैसे ही लिया गया है, उसके बेस पे हम उसको रेफर करते हुए उसको ही बेस मान के पढ़ते हुए चलेंगे और उसी से मैराथन पूरा कंडक्ट करेंगे, जो एग्जाम के एक दिन पहले भी आप उसको बहुत अच्छे से रेफर कर पाओगे। और एक चैप्टर किया, सपोज करो चैप्टर वन एक दिन हमने रिवाइज किया, नेक्स्ट डे हम फिर उसी चैप्टर का जितना भी केस बेस्ड क्वेश्चन हो जाता है, एक दो डायरेक्ट क्वेश्चन को भी इंक्लूड कर लेंगे इसमें। वन क्लास फिर हम उसके राइटिंग प्रैक्टिस को डिवोट करेंगे। तो five classes revision, five classes writing practice, जिसमें हम MCQs और सब कुछ को इनकॉर्पोरेट करके रखेंगे। तो एक होलिस्टिक अपना जो लास्ट मिनट प्रिपरेशन होता है वो अपना बहुत ब्यूटीफुली यहाँ कंप्लीट हो जाएगा। अपने रिवाइज भी कर लेंगे, अपने इसको प्रैक्टिस करते हुए Written Practice बोल लो या MCQs प्रैक्टिस बोल लो, सारा कुछ यहाँ पे करते हुए चले जाएंगे। और एंड ऑफ कोर्स इसमें सारे आरटीपी, पास्ट पेपर्स, वो सारे क्वेश्चंस को ही लेते हुए चलेंगे जो आईसीएआई नॉर्मली पूछता है। और जब ये पूरा अपना टेन क्लासेस का ही रहेगा, टू आवर्स ईच, जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो अपने एक फुल फिफ्टी मार्क्स का इसमें टेस्ट भी रखेंगे, क्योंकि जस्ट प्रिपेयर किया तो ज्यादा टाइम आपको लगेगा नहीं रिवाइज करने में, साथ साथ में ही हम तो रिवाइज करते हुए चल रहे हैं।
करेक्ट।
वो टेन क्लासेस के जस्ट बाद आप एक फुल फिफ्टी मार्क्स का टेस्ट दे दोगे, जिसमें I am sure you will be able to solve, क्योंकि जस्ट पढ़ा है, राइटिंग प्रैक्टिस भी करा है, तो वो टेस्ट तुरंत सॉल्व करके एक कॉन्फिडेंस बूस्टर मिल जाएगा एग्जाम के एक महीने पे। तो वो एक टेस्ट हम कर लेंगे और इस तरीके से अपना ही पूरा बैच एकदम शॉर्ट एंड क्रिस्प कंप्लीट हो जाएगा। ये बैच अपने स्टार्ट करेंगे वेडनेसडे यानी ट्वेंटी नवंबर सुबह नौ बजे से। टेन क्लासेस का यहाँ पे चलेगा, एवरी डे इसको ले लेंगे, नौ से ग्यारह, सवा ग्यारह समझ लो मैक्स, और ये अपना डन हो जाएगा। प्राइस का अगर बात करें, अगर आपने ऑलरेडी मेरे लेक्चर्स परचेज करे हुए हैं एसएम के, आप, आप पढ़ रहे हो, तो आपको ये फ्री ऑफ कॉस्ट एलोकेट हो जाएगा, आपको और कुछ नहीं करना। जो आपका कोर्स है ना डीटीएच प्लेयर पे, आपको उसी में ऐड हो जाएंगे, मैराथन Revisions भी ऐड हो जाएंगे और Written Practice का जो क्लासेस है, पांचों क्लासेस, वो भी आपके ऐड हो जाएंगे। तो दोनों वहीं पे आपको ऐड हो जाएगा, अलग से कुछ नहीं करना आपने।
हाँ, अगर आपने क्लासेस नहीं लिया है तो आपको नॉमिनल प्राइस ऑफ 1800 रुपीज में बुक पहुंच जाएगा। बुक हम आपको कुरियर करा देंगे और ये पूरा 10 क्लासेस का प्रॉपर एक्सेस आपको दे दिया जाएगा। और इसकी जो मैराथन लेक्चर्स वाले एक्सेस है उसमें आपको 1.5 व्यूज, उसमें आपको 5 व्यूज है एंड आप चाहो तो आराम से आप इंक्रीज करा सकते हो, उसमें कोई टेंशन नहीं है।
परफेक्ट।
अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ये रहा हमारा कॉन्टैक्ट डिटेल्स, आप वेबसाइट से ले सकते हो या आप मेल कर सकते हो या Whatsapp कर सकते हो। कोई भी क्वेरी हो रीच आउट टू अस या इसके कमेंट बॉक्स में डाल देना, we will respond to it.
यानी टू समराइज अगर देखा जाए तो 10 क्लास 2 घंटा, यानी कुल मिला के मात्र 20 आवर में, ओनली 20 आवर डिवोट करें और 50 मार्क का रिटर्न मिले।
20 hours
आई थिंक जो अगर हम लोग आईआरआर भी कैलकुलेट करें तो इससे अच्छा कहीं हो ही नहीं सकता। तो खाली 20 आवर डिवोट करना है, तुम लोग का ए टू जेड Revision हो जाएगा, जहां फोकस आएगा कीवर्ड्स, हेड पॉइंट जो हम लोग को याद रखना है, अगला कैसे लिखा जाए उस पर हो जाएगा, केस बेस्ड एमसीक्यू हो जाएगा, टेस्ट देना हो जाएगा, और हमारा जो मल्टी कलर्ड बुक है वो आपको मिल जाएगा जिसमें एकदम क्लियर कट समझ में आएगा Revision के पहले कि एग्जैक्ट करना क्या है।
properly, exactly.
तो आई थिंक 20 आवर के अंदर में 50 मार्क का रिटर्न मेरे ख्याल से जरूर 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 आप तुम लोग को इसको करना चाहिए कि अगर बाई चांस पेपर डिफिकल्ट आता है तो हमेशा एसएम बचाएगा। एफएम डिफिकल्ट हो सकता है पर एसएम उसका हमेशा सेफगार्ड बन के काम करेगा। तो एनीवेज अगर तुम लोग ने कर लिया ऑलरेडी, ऑलरेडी क्लासेस लिया हुआ है तो चाप ही नहीं है, सीधा देखना तुम लोग का ट्वेंटी नवंबर से ऐप में आना स्टार्ट हो जाएगा। और जिन्होंने क्लास नहीं लिया फटाफट वेट मत करो, एग्जाम आने वाला है, जल्दी से क्लासेस को अवेल करो ताकि जो एसएम वाला प्रिपरेशन है ये टॉप नॉच हो जाए। कोई भी क्वेरी के लिए आराम से हम लोग से बात करना, हमारा team A to Z query को रिजॉल्व करेगा। तो हम लोग सीधा मिलते हैं ट्वेंटी नवंबर इस बैच में।